पपू, तुम कभी पढ़ते भी हो? हाँ मैंने तो कभी नहीं देखा मैंने माम नाती हो हाँ, क्यों? मैंने तो कभी नहीं देखा शुक्रिया बेटा चलो अंटी मैं जाता हूँ अरे बेटा, यहीं सोजा, बहुत रात हो गई है मैं तेरी ममी से बात कर लूँगी अंटी, चलो ठीक है आओ बेटा, अंदर आओ अच्छा बेटा, एक काम कर तो गुल्लू के साथ उसके कमरे में सोजा गुल्लू? अब क्या मैं बच्चों के साथ सोऊगा? ने ने अंटी, मैं हाँ सोफे पे सोजाओंगा पक्कार बिटा, चलेगा ना? हाँ, हाँ, अंटी आप कौन? मैं गुल्लू और आप कौन? मैं उल्लू क्या से क्या हो गया ए लड़की हाँ, कॉलेज में नहीं हो क्या? हाँ, नहीं हो अच्चा, तो एक बात बताओ पटना कहा है? बिहार में अरे बिहार जाके पटोगी, यारी यहीं पट जाओना ते कमीने ने जाए तुमने मुझे बुलाया? हाँ, तुमने मेरे लिए इतनी तक्रीफ के उठाए सच बता हूँ हाँ, तुम्हारे चेरे के इस खुशी के लिए बस इसी लिए? हाँ, और कुछ नहीं? नहीं, सम्तिंग सम्तिंग भी नहीं हाँ, तुम्हारे होते हुए भी सिंगलू में तुम्हारे होते हुए भी सिंगलू में नहाने के लिए ठीक पांच बजे गरम पानी मिल जाना चाहिए वर्ना वर्ना क्या? वर्ना मैं थंडे पानी से नहा के चलाई हाँगा हाई गाइज, मेरे बहन को लाइन मारो वो लाइन नहीं लाइक होता, जाहिल करता ये कैसे दाल बना कर रखे है ना नमक है न मेचा है बिलकुल फीक है तुम सारा दिन मुबाइल में लगी रहती हो, कुछ पता नहीं चलता क्या दालना है क्या नहीं भाई तु पहले मुबाइल साइड मेरा कर खाना का, कब से देख रहे हैं पानी में डुबो डुबो कर रोटी खा रहे और भाई, ये मेरे वाइफ कमला नमस्ते बाबी जी, आरे भाई कमला पसंद देख्या है मुझे तो बहुत पसंद है, कमला से तो पूछ ले मैं उसको पसंद हो की नहीं बहुत स्मार्ट लग रहे हो पर तुसी पटा नहीं पाओगे इमसे हो मियूदु मियूर्ब हो कि आहां भी आपके, इस लड़की को सो काड़ी 17,000 पाज़ा हम हो अलगम हो अरे भाई बहुत दिन बाद मिला यार आज तो तो को सहरी सुनाना पड़ेगा सहरी सुना है? हाँ तो सुन कोशिज करने वालों की कभी हार नहीं होती वाव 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 कोशिज करने वालों की कभी हार नहीं होती पैदल ही निकल जाते हैं ठेके की ओर जिनके पास कार नहीं होते निर्ची मू के लावा और कहां कहां लगती है बिल्कुल सही जवाब पौधे में और जहां आप सोच रहे हैं वहां भी अरे क्या हाल है तेरे बोफिन का अरे आज का अलके लड़के साथ धोके बाजर गदार होते हैं हाँ तो कुत्तों से प्यार कर लो वो तो आफादार होते हैं